आपने ये वीडियो chikoo के बारे में जानने के लिए शुरू की थी, लेकिन ये क्या, यह तो चीकलेट नज़र आ रहा है। chikoo का चीकलेट से क्या लेना देना है, इसके बारे में हम आगे वीडियो में बताएंगे। इस फल को हम hindi में chikoo कहते हैं और दक्षिण भारत में sapota कहते हैं। इतना ही नहीं, पूरी दुनिया में इस फल को chikoo या sapota के नाम से ही जाना जाता है। अब तक आपको लगता होगा कि chikoo एक शुद्ध hindi शब्द है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह शब्द मेक्सिको के मूल निवासियों द्वारा बोले जाने वाली एस्टेक भाषा से आई है? यह जानने के लिए कि एस्टेक शब्द हमारा अपना hindi शब्द कैसे बन गया, हमें इतिहास में वापस जाना होगा जब यूरोपियों का पूरी दुनिया पर शासन था। सोलहवीं शताब्दी के दौरान मेक्सिको स्पेन के नियंत्रण में था। उस समय साम्राज्यवादी उन प्रदेशों की खोज कर रहे थे जिन्हें वे पहले कभी नहीं जानते थे और वहाँ के मसालों, फलों और सब्जियों को अपने देश वापस ले जाते थे। chikoo एक ऐसा फल है जो मेक्सिको से स्पेन के रास्ते दुनिया के सामने पेश किया गया है। स्पेनिश में आने पर एस्टेक शब्द ज़पोटल सपोटे बन गया, जिसका अंग्रेजी और अन्य भाषाओं में sapota के रूप में अनुवाद किया गया। और chikoo का क्या, यह भी एस्टेक भाषा से ही आता है। एस्टेक भाषा में चिकले एक प्रकार के गोंद है जिससे च्यूइंग गम बनाया जाता है। उस गोंद को ज़्यादातर sapota के पेड़ से एकत्र किया जाता है। आप तो समझ ही गए होंगे कि chikoo वह पेड़ है जिससे सबसे ज़्यादा चिकले इकट्ठा किया जाता है और उस चिकले से बनाने वाले च्यूइंग गम को चिकलेट कहते हैं। हमने देखा है कि इस फल का नाम कैसे पड़ा, पर यह दक्षिण अमेरिकी फल हमारे भारतीय महाद्वीप में कैसे आया? भारतवासियों से इस फल का परिचय अंग्रेजों ने नहीं बल्कि एक भारतीय Parsi व्यापारी Sir Dinshaw Maneckji Petit द्वारा किया गया। उन्होंने 1890 में बॉम्बे में अपने बगीचे में इस पेड़ को लगाया था। दस साल बाद उनके माली आदर्शीर ईरानी ने दहानू नामक क्षेत्र में कुछ पौधे लगाए और अब पूरा क्षेत्र chikoo के बागानों से भरा हुआ है। 2016 में दहानू गोलवाड़ chikoo को भारत सरकार द्वारा भौगोलिक सूचकांक यानी जीआई टैग के रूप में मान्यता दी गई थी। अब भारत में हम न केवल सबसे अधिक chikoo उगा रहे हैं और उसका उपभोग कर रहे हैं, बल्कि सबसे अधिक निर्यात भी कर रहे हैं। लेकिन दक्षिण अमेरिका से आने वाले यह एकमात्र ऐसा फल नहीं है जिसने हमारा देश में इतना महत्व प्राप्त किया है। और भी काफ़ी कुछ है। यदि आप उनमें से किसी को जानता है तो कृपया कमेंट्स में शेयर करिए। ऐसे और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।